स्वागत है दोस्तों bankerhelper यूट्यूब चैनल में। और आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि Payment Bank कौन सा बेस्ट है। अगर आप Payment Bank में एक नया सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाला हूं कि आखिर konsa payment bank सबसे अच्छा है और किसमें आपको एक सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहिए और किसमें आपको अच्छी सर्विस और सिक्योरिटी मिलती है। तो आज की इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग मैं konsa payment bank use करता हूँ, मेरा ओपिनियन क्या है। इस वीडियो को आप अंत तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। करंटली दोस्तों इंडिया में ऐसे 6 Payment Bank है, Airtel payment bank, Paytm payment bank, Fino payment bank और इंडिया post Payment Bank और jio payment bank और NSDL payment bank. Jio payment bank और NSDL payment bank अभी पूरी तरह से एक्टिव नहीं है, RBI की तरफ से भी एक्टिव नहीं किया गया है। इसमें काफ़ी सारे सर्विसेज अभी बाकी हैं, ट्रायल वर्जन में। तो हम यहाँ पे jio payment bank और NSDL payment bank के बारे में बात नहीं करेंगे, हम केवल 4 Payment Bank के बारे में बात करेंगे, Airtel Payment Bank और Paytm Payment Bank और Fino Payment Bank और इंडिया post Payment Bank. सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं हम यहाँ पे Fino Payment Bank के बारे में। कुछ दिन पहले मैंने Fino Payment Bank पे अपना एक सेविंग अकाउंट ओपन करने की कोशिश की थी, अभी भी की थी, लेकिन उसका सर्वर इतना ख़राब है और उसकी सर्विस इतना ख़राब है कि उसका ना तो ऐप काम करता है ना ही वेबसाइट इसका सही से काम करता है। अगर आपको इमरजेंसी में Fino Payment Bank से आपको पैसे निकालना होगा तो काफ़ी परेशानी के बाद ही आपके पैसे निकलेंगे। Fino Payment Bank के एप्लीकेशन या फिर वेबसाइट सही से वर्क नहीं करते, इसके सर्वर हमेशा ख़राब होते हैं। तो यहाँ पे मैं कहूँगा कि Fino Payment Bank में अगर आप सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो प्लीज़ आप ना करवाएं, इसकी सर्विस और जो सर्वर है वो काफ़ी ख़राब है। तो हम यहाँ पे Fino Payment Bank को भी साइड में कर देते हैं। अब हमारे पास जो 3 Payment Bank बचे हैं, Airtel Payment Bank और Paytm Payment Bank और इंडिया post Payment Bank. हम बात करते हैं अब Airtel Payment Bank के बारे में। अगर Airtel Payment Bank के भी बारे में बात करें तो उतना अच्छा मैं नहीं कहूँगा। यहाँ पे Airtel Payment Bank का अकाउंट खोलना काफ़ी आसान है, आप मोबाइल फ़ोन से भी कर सकते हैं या फिर रिटेलर के शॉप से भी कर सकते हैं। अगर आप Airtel Payment Bank का एक सेविंग बैंक अकाउंट ओपन करते हैं तो इसमें आपको सालाना जो इंटरेस्ट रेट मिलेगा वो 2.5% के अनुसार मिलेगा और इसमें फिक्स डिपॉजिट का कोई भी ऑप्शन नहीं है, ना ही आपको फिजिकल डेबिट कार्ड का इसमें कोई ऑप्शन मिलता है। और कई बार इसमें जो वर्चुअल डेबिट कार्ड मिलता है उसमें भी कई सारी प्रॉब्लम होती है, कई बार ये वर्क भी सही से नहीं करता है। मेरे अकॉर्डिंग Airtel Payment Bank भी उतना अच्छा नहीं है, better than Paytm payment bank और इंडिया post Payment Bank. हमारे पास 2 Payment Bank बचे हैं, Paytm Payment Bank और इंडिया post Payment Bank. अगर बात करें इंडिया post Payment Bank के बारे में तो अकाउंट ओपनिंग करना काफ़ी सिंपल है, आप पोस्ट ऑफिस के थ्रू भी करवा सकते हैं, मोबाइल फ़ोन के थ्रू भी करवा सकते हैं। इसमें आपको सब कुछ मिल जाता है, आपको फिजिकल डेबिट कार्ड भी मिल जाएगा, वर्चुअल डेबिट कार्ड भी मिल जाएगा। यहाँ पे अगर आप पैसे रखते हैं इंडिया post Payment Bank में सेविंग अकाउंट में तो आपको 2.5 के अनुसार आपको सालाना बेसिस पे इंटरेस्ट रेट भी मिलेगा। फिक्स डिपॉजिट आप करते हैं तो आपको 5.5 के अनुसार आपको सालाना बेसिस पे मिलेगा फिक्स डिपॉजिट में। वहीं पे अगर Paytm Payment bank की बात करें तो इसमें आपको ऑनलाइन अकाउंट ओपनिंग करा सकते हैं, KYC complete करवा सकते हैं या फिर KYC centre पे जाके भी करवा सकते हैं। पेटीएम के Payment Bank में सेविंग अकाउंट में आप पैसे रखते हैं तो उसमें आपको जो इंटरेस्ट रेट मिलते हैं वो 2.75 के अनुसार मिलता है पर ईयर। और अगर आप फिक्स डिपॉजिट कर देते हैं अपने पैसे को तो उसमें आपको 6.5% के अनुसार मिलता है। और पेटीएम में एक चीज़ अच्छा है कि अगर आप फिक्स डिपॉजिट को कभी भी ब्रेक करते हैं यानी कि पैसे को निकालते हैं तो इंस्टेंट निकल जाता है और इसमें कोई भी आपको हिडन चार्जेस देने की ज़रूरत नहीं होती है। Paytm Payment bank में आप debit card, virtual debit card ले सकते हैं, फिजिकल डेबिट कार्ड ले सकते हैं। वर्चुअल डेबिट कार्ड आपको सेविंग बैंक अकाउंट ओपन ही होते ही मिल जाएगा। Paytm Payment bank में आप पासबुक की अपडेट देख सकते हैं, पैसे कभी भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसका सर्वर और सर्विस दोनों बेस्ट है और सिक्योरिटी भी सबसे बेस्ट है। वहीं पे अगर बात करूँ इंडिया post Payment Bank की तो कई बार इसका सर्वर उतना अच्छा काम नहीं करता है, इसका ऐप्स भी उतना बढ़िया से काम नहीं करता है, तो कभी इंडिया post Payment Bank में पैसे रुक जाते हैं या फिर फाइलेड हो जाते हैं। लेकिन Paytm Payment Bank में ऐसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। पेटीएम का Payment Bank काफ़ी सिक्योर है और यहाँ पे पैसे फ्रॉड या फिर स्कैम होने के चांसेस काफ़ी कम होते हैं। वैसे इंडिया post Payment Bank भी काफ़ी सिक्योर है, लेकिन अगर सर्विस की बात करें तो मैं यहाँ पे कहूँगा कि Paytm Payment Bank ही बेस्ट है। पेटीएम का Payment Bank मैं बहुत दिनों से इस्तेमाल कर रहा हूँ और फिक्स डिपॉजिट भी इस्तेमाल कर रहा हूँ। इसके रिलेटेड भी मैंने एक वीडियो बनाया था कुछ दिन पहले, आप चाहें तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। ओवरऑल अगर मैं बात करूं, अगर आप एक पेमेंट बैंक अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो पेटीएम का पेमेंट बैंक अकाउंट आप ओपन कर सकते हैं। इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है, बिल्कुल सेफ एंड सिक्योर और इंस्टेंट हो जाता है। उम्मीद करूंगा दोस्तों आपको Payment Bank के बारे में मैं आपको पूरी जानकारी दे पाया। अगर कुछ छूट गया हो तो नीचे आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। उम्मीद करूंगा आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर इसी तरह से और वीडियो देखना चाहते हैं तो। आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।